Hi everyone, welcome to Commerce Adda 24/7। यार आप लोग का एक सवाल आ रहा था बहुत ही ज्यादा और लगभग हर बच्चे का ये सवाल था कि सर हमारे पास अगर ऑप्शन में मैथ्स नहीं है तो हम किन कोर्सेज में एडमिशन ले सकते हैं, सर अगर हमारे पास ऑप्शन में मैथ्स है तो हम किन कोर्सेज में एडमिशन ले सकते हैं, और क्या मैथ्स लगभग हर कोर्स में, अगर मैं दिल्ली यूनिवर्सिटी की बात करता हूं तो क्या हर कोर्स में कंपलसरी है, सर हम बीबीए कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं, बीकॉम ऑनर्स कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं, बीकॉम बीए इकोनॉमिक ऑनर्स कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं। तो बच्चों इस वीडियो में मैं आप लोग को उन कोर्सेज के बारे में बताने वाला हूं जहां पे मैथ्स जो है वो कंपलसरी होता है। यानी कि अगर आपका कॉमर्स विद मैथ्स है, अगर आपने Accountancy, Business Studies, Economics के साथ साथ मैथ्स भी पढ़ाई की है तो आप जो है किन कोर्सेज में एडमिशन ले सकते हैं एंड किन कोर्सेज में एडमिशन लेने के लिए मैथ्स कंपलसरी है। यानी कि अगर कोई ऐसा बच्चा है जो खासकर इन्हीं कोर्सेज में एडमिशन लेना चाहता है तो उसके पास मैथ्स होनी ही होनी चाहिए। अगर मैथ्स नहीं होगी तो आप इन कोर्सेज में एडमिशन नहीं ले सकते हो। तो बेटा कल ही की डेट में दिल्ली यूनिवर्सिटी ने अपनी इंफॉर्मेशन बुलेटिन जो है जारी कर दी है। अब ये ऑफिशियल इंफॉर्मेशन बुलेटिन है और यहां पे जो भी इंफॉर्मेशन आपको मिलेगी वो बिल्कुल रिलेवेंट मिल जाएगी। तो आप इस इंफॉर्मेशन बुलेटिन में चले जाओगे बेटा पेज नंबर 69 पे, जहां पे डिपार्टमेंट ऑफ कॉमर्स के बारे में बताया गया। पेज नंबर 69 पे आ गए under graduate programs in commerce and management पे, ठीक है। आप थोड़ा सा स्क्रॉल करोगे, थोड़ा सा यहां पे आप स्क्रॉल करोगे तो आप देखोगे कि सबसे पहला जो आपको पहला कोर्स है जहां पे आपका जो मैथ्स है वो कंपलसरी है, वो क्या है भाई, वो आपका है बीएमएस, है ना, जो सबसे पहला। अच्छा सबसे पहला इसमें ले लेते हैं, चलो बीबीए की बात कर लेते हैं, बीएमएस की बात भी कर लेंगे। जो सबसे पहला कोर्स है आपका जहां पे आपके लिए बेटा मैथ्स कंपलसरी हो जाती है वो हो जाता है बेटा आपका बीबीए, यानी कि बैचलर ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन, जिसमें कि फाइनेंशियल इन्वेस्टमेंट एनालिसिस आपको स्पेशलाइजेशन में रखा जा रहा है। अब देखिए यहां पे क्या कहा जा रहा है कि अगर आपको बीबीए या बीबीए एफआईए में एडमिशन लेना है तो बेटा देखिए यहां पे आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया लिखा हुआ है और वो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या कहता है। देखिए सबसे पहले आपको एक लैंग्वेज लेनी होगी बेटा। लैंग्वेज जो है, जितनी भी लैंग्वेजेस इंडिया में है या जो फॉरेन लैंग्वेजेस हैं वो लिस्ट ए में मेंशन्ड है, तो आपको लैंग्वेजेस में से एक लैंग्वेज लेनी है। आपको मैथमेटिक्स या अप्लाइड मैथमेटिक्स में कोई एक सब्जेक्ट आप ले सकते हो और आपको जनरल टेस्ट लेना पड़ेगा, समझ रहे हो ना। तो बीबीए की भैया जो आपकी एलिजिबिलिटी है वो बिल्कुल क्लियर है कि सर आपको लैंग्वेज लेनी ही जो है लेनी पड़ेगी, चाहे वो इंग्लिश हो चाहे वो हिंदी हो। मैथ्स आपके पास होना ही होना चाहिए और आपके पास जीटी होना ही होना चाहिए अगर आपको बीबीए में एडमिशन लेना है। तो फर्स्ट कोर्स हो जाता है बेटा आपका बीबीए, जहां पे मैथ्स कंपलसरी होती है। अगर आप बीबीए के कॉलेजेस को देखेंगे तो भैया वो देखिए क्या है, Shaheed Rajguru colleges of applied science for women and इसके अलावा Shaheed Sukhdev college business studies, ठीक है। तो बेटा यहां पे ये सीट्स का बंटवारा भी यहां पे दे रखा है, ठीक है। तो ये हो गया आपका, ठीक है। इसके बाद अगर आप आते हैं बेटा बीए ऑनर्स बिजनेस इकोनॉमिक्स में, अगर आपको बीए करना है और इकोनॉमिक ऑनर्स से करना है तो चलिए इसकी एलिजिबिलिटी देख लेते हैं।
तो बेटा ये हो जाता है आपका कोर्स नंबर 2, यानी कि बीए इकोनॉमिक ऑनर्स आपका कोर्स नंबर 2 है, जहां पे मैथ्स क्या हो जाती है बेटा, कंपलसरी हो जाती है। देख सकते हैं यहां पे भी आपको एक लैंग्वेज चाहिए ही चाहिए, आपको मैथमेटिक्स या अप्लाइड मैथमेटिक्स में एक चीज चाहिए चाहिए, और आपको जीटी भी चाहिए ही चाहिए। अब अगर आप कॉमर्स के बच्चे हैं, ठीक है, आपके पास अकाउंट्स, बीएसटी, इकोनॉमिक्स है, ठीक है वो बात, लेकिन आपके पास मैथ्स होना भी जरूरी है अगर आप बीए इकोनॉमिक ऑनर्स में एडमिशन लेना चाहते हैं। 100 की सीधी बात है ना, 100 की एक बात क्या है कि भैया मैथ्स होना चाहिए बीबीए और बीए करने के लिए। यहां पे बेटा बीए के अलग अलग कॉलेजेस दे रखे हैं, मतलब ऐसे कॉलेजेस की लिस्ट है जो बीए इकोनॉमिक ऑनर्स आपको करवा देते हैं, जैसे कि Aryabhatta college, college of vocational studies, doctor Bhimrao Ambedkar college, Gargi college, जहां पे डब्ल्यू लिखा हुआ है यानी कि ये कॉलेज स्पेशली फॉर वुमेन्स है, लड़कियों का कॉलेज है। Lakshmibai college, Maharaja Agrasen college, Shivaji college, Shri Guru Gobind Singh college of commerce, Shri Guru Nanak Dev Khalsa college और श्री गुरु तेग बहादुर खालसा कॉलेज। ठीक है, तो ये बेटा कुछ कॉलेजेस हैं जहां पे आपका बीए इकोनॉमिक ऑनर्स डीयू के अंदर हो जाता है, लेकिन यहां पे आपकी मैथ्स जो है वो कंपलसरी हो जाती है। अच्छा, तो ये जो हो गया, ये हो गया बेटा आपका कोर्स नंबर 2 जहां पे मैथ्स कंपलसरी है। अब बात करते हैं कोर्स नंबर 3 की, जहां पे मैथ्स क्या हो जाता है बेटा, कंपलसरी हो जाता है, बैचलर्स ऑफ मैनेजमेंट स्टडीज यानी कि बीएमएस। अब देखेंगे यहां पे कि भैया एक लैंग्वेज चाहिए ही चाहिए, मैथमेटिक्स या अप्लाइड मैथमेटिक्स चाहिए ही चाहिए, और सीयूईटी के अंदर जनरल टेस्ट आपके पास होना ही चाहिए। तो आपका जो मेरिट बनेगी ये इन्हीं कॉम्बिनेशन ऑफ सब्जेक्ट के ऊपर बनेगी। अगर आपको बीएमएस के कॉलेजेस देखने हैं तो आप वो भी देख सकते हो। अगेन वही सब रिपीट है, Aryabhatta college, college of vocational studies, Deendayal Upadhyay college, Keshav Mahavidyalaya, Ramlal Anand college, Ramanujan college, Shaheed Rajguru college for applied sciences for women, Shaheed Sukhdev college business studies and Shri Guru Gobind Singh college of commerce. तो बेटा ये सारी सीट्स हैं जहां पे आप एडमिशन ले सकते हो बीबीए या बीएमएस या बीए कॉलेजेस के अंदर। ठीक है, तो बेटा आपको मैंने बता दिए वो तीन कोर्सेज जहां पे क्या है भाई, जहां पे आपके जो मैथ्स है, जो मैथ्स आपका डोमेन है वो आपको रखना ही रखना पड़ेगा। अगर आपके पास मैथ्स डोमेन में नहीं है तो आप बीएमएस, बीबीए एफआईए और बीए इकोनॉमिक ऑनर्स डीयू से नहीं कर सकते हैं। मैथ्स इन तीनों कोर्सेज में कंपलसरी है। अब जो बच्चे कह रहे हैं कि सर मेरे पास मैथ्स मुझे ना है ना मुझे उसमें इंटरेस्ट है, मुझे अकाउंटेंसी, बिजनेस स्टडीज और इकोनॉमिक्स के माध्यम से हमें अपना कोर्स करना है, तो सर उसके कोर्सेज बता दीजिए। बेटा उसके लिए भी मैं आपके लिए एक वीडियो बना रहा हूं जहां पे मैं आपको फुल फ्लेज्ड ऐसे कोर्सेज के बारे में बताने वाला हूं जहां पे बिना मैथ्स के भी आप एडमिशन ले सकते हैं, और वो कोर्सेज क्या है उसके लिए आप कॉमर्स अड्डा 24/7 चैनल से जुड़े रहिए। लेकिन अब सबसे बड़ा सवाल ये कि यार जिन बच्चों के पास मैथ्स है उनका क्या।
सर मेरे पास मैथ्स है, मुझे मैथ्स आती है, लेकिन सर Accountancy और मैथ्स में तो आप जानते ही हैं इतना समय निकल जाता है Accountancy में कि मैथ्स में मैं फोकस ही नहीं कर पाता हूं। सर मैथ्स फोकस करता हूं, अकाउंट छूट जाती है, अकाउंट्स फोकस करता हूं, मैथ्स छूट जाती है, दोनों ही न्यूमेरिकल सब्जेक्ट है, कैसे बैलेंस किया जाए, कैसे सीयूटी में अच्छे नंबर लाके बीबीए, बीएमएस या फिर बीए इकोनॉमिक ऑनर्स में एडमिशन लिया जाए। तो बच्चा पार्टी देखिए, उसके लिए आपको एक ऐसे प्लेटफॉर्म की जरूरत है, कुछ ऐसे टीचर्स की जरूरत है जो आपकी जर्नी को और आसान बना सकते हैं। कैसे? सबसे पहले अच्छा पढ़ा के, है ना, ये सारे टीचर्स क्या कर सकते हैं भाई, आपको पढ़ा सकते हैं। इसके अलावा आपको कुछ ऐसे कंटेंट की जरूरत है, यानी कि बेटा आपको ऐसे क्वेश्चंस, ऐसी किताबों की जरूरत है जो बिल्कुल सीयूईटी ओरिएंटेड ही हो और उनसे पढ़ाई करके आप अपने सिलेक्शन को पक्का कर सके, अपनी सीट को पक्का कर सके, ठीक है। क्योंकि यार ये डीयू में आप देख रहे हो कि सीट्स भी बहुत ज्यादा नहीं है बेटा, लिमिटेड सीट्स होती हैं, लेकिन बच्चे अप्लाई करने वाले भैया बहुत होते हैं। अगर मैं डीयू की सीट्स की बात करूं, ये सब मिला के कितनी ही सीट्स होंगी, ठीक है भाई, किसी में 40 है, किसी में 23 है, किसी में 24 है, किसी में 93 है, चलो इसमें, ठीक है। तो बेटा कुल मिला के कितनी सीट्स होंगी, थोड़ी सी होंगी, ठीक है। लेकिन अगर बात किया जाए कैंडिडेट्स की, तो कैंडिडेट तो भैया इंडिया भर से आ रहे हैं इन कॉलेजेस में एडमिशन लेने के लिए, तो कंपटीशन टफ है। मैथ्स के अंदर भी, Accountancy, बीएसटी, इकोनॉमिक्स के अंदर भी, जीटी के अंदर भी, एंड ये सारे सब्जेक्ट बेटा अगर अब मान लीजिए कि आपने Accountancy पढ़ी है, बीएसटी पढ़ी है, इकोनॉमिक्स पढ़ी है, मैथ्स पढ़ी है, लेकिन जीटी के लिए आप नए हैं, तो यानी कि आपको किसी ना किसी ऐसी समस्या का सामना करना पड़ सकता है सीयूटी की तैयारी में जो जिससे आप अभी अनजान हो। तो बच्चों ऐसी तैयारी, ऐसे सब्जेक्ट्स की तैयारी करने के लिए और ऐसे सब्जेक्ट्स में अपनी पकड़ को मजबूत बनाने के लिए, अच्छे कॉलेजेस में एडमिशन लेने के लिए, जो नॉर्थ कैंपस के टॉप के कॉलेजेस हैं इनके अंदर जाने के लिए आपको कायदे से पढ़ाई करनी होगी, कायदे से कंटेंट को समझना होगा। एंड वो सारी चीजें बेटा आपको कहां मिल जाएंगी, वो सारी चीजें आपको मिल जाएंगी डेल्टा 2.0 बैच में। भाई मैथ्स आपको शशांक सर पढ़ा देंगे, अमन सर आपको अकाउंट्स पढ़ा देंगे, मैं आपको बिजनेस स्टडीज पढ़ा दूंगा, ठीक है, और आपके जो प्रिंस सर है वो आपको इकोनॉमिक्स पढ़ा देंगे। तो यार ये सारी चीजें आपको यहाँ पे मिल जाएंगी कॉमर्स के इस बैच के अंदर, ठीक है। फिलहाल अगर आप इस बैच में एनरोलमेंट करना चाहते हैं, मैंने आपको बताया भाई क्वेश्चंस यहाँ पे मिल जाएंगे, ई बुक्स यहाँ पे मिल जाएंगी, पढ़ाई यहाँ पे रेगुलर हो ही रही है। अच्छा, डेल्टा 2.0 बैच के अंदर आपको स्टडी प्लान क्या होगा ये भी आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा। स्टडी प्लान यहाँ पे आप सारे टीचर्स का देख सकते हो। एग्जाम्पल के तौर पे मैं आपको बीएसटी का दिखा देता हूं, ठीक है। अभी ये स्टडी प्लान थोड़ा सा, स्टार्ट डेट 8 मार्च है बताई जा रही है और एंड डेट 1 अप्रैल है। पूरा स्टडी प्लान भी आपको बहुत ही जल्द यहां पे देखने के लिए मिल जाएगा, अपलोड हो जाएगा एंड आराम से आप उसको पढ़ सकते हैं। और बेटा ये जो डेल्टा बैच है इसकी सबसे अच्छी बात यह है कि अभी तक का सबसे लीस्ट प्राइस किसी भी बैच का इस बैच के अंदर है। आपको क्या करना होगा यार, आपको एक कूपन कोड देता हूं Y769, और आपको इस कूपन कोड को अप्लाई करोगे तो देखोगे कि ये बैच जो है आपका ये 4000 रुपए का पड़ रहा है, 3999 और 20 पैसे, मतलब 4000 रुपए का ये बैच पड़ रहा है और आपके पूरे प्रिपरेशन में बहुत हेल्प करने वाला है ये बैच आपकी। तो बच्चा party, if you are interested in in enrollment of this batch, आप मेरी इस मेल आईडी पे भी मुझे मेल कर सकते हैं, harsh.suryavanshi@adda247.com। अब अगर आपको कुछ और टॉपिक्स के ऊपर भी वीडियोस चाहिए जहां पे मैं आपको डिटेल में समझाऊं कि किन कोर्सेज में क्या एलिजिबिलिटी है, क्या चीजें लगेंगी, तो आप लोग इसी वीडियो के नीचे कमेंट भी कर सकते हैं कि सर हमारे लिए इस टॉपिक पे वीडियो ले आओ, और मैं आपसे वादा करता हूं कि बहुत ही जल्द मैं उस टॉपिक पे भी आपके लिए वीडियो ले आऊंगा। तो बच्चा party, thank you very much session को ज्वाइन करने के लिए। All the very best and जय हिंद।